नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN NEWS के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर। सर्विस सेक्टर की हलचल कमजोर, विदेशी बाजारों में मांग घटी। सावन में बढ़ी फूलों की डिमांड, सौ रुपए से ऊपर पहुंची कीमतें। पाम ऑयल के आयात पर प्रतिबंध हटने के बाद नेपाली पाम ऑयल थोक मंडी पहुंच गया है। वहां से आने वाले पाम ऑयल भारतीय कंपनियों के तेल से करीब दस रुपए प्रति किलो सस्ता पड़ रहा है। मंडी में नेपाली पाम ऑयल दो हजार पचास रुपए टीना पंद्रह किलो तो भारतीय तेल दो हजार एक सौ सत्तर रुपए टीना बिका है। आठ कंपनियों का नेपाली पाम ऑयल स्थानीय बाजार में बिकते थे, लेकिन पिछले वर्ष मई में सरकार ने पाम तेल के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया था। मई में सरसों का तेल व रिफाइंड की तरह पाम ऑयल भी अपने उच्चतम कीमत एक सौ पैंतालीस रूपए किलो पहुंचा तो सरकार ने पाम ऑयल के आयात से प्रतिबंध हटा लिया है। यह सबसे सस्ता तेल होता है, इसलिए होटल, रेस्टोरेंट से लेकर भुजिया, नमकीन और औद्योगिक उपयोग में इसी का इस्तेमाल होता है। Bureau report, BCN news. सावन के आते ही शहर में इन दिनों फूलों की डिमांड एकाएक बढ़ी, जिससे फूलों के दाम भी बढ़ गए हैं। गुलाब का फूल सौ रुपए किलो पहुंच गया है। गुलाब का एक छोटा सा फूल दस रुपए में मिल रहा है, तो गुलाब के फूलों की माला एक सौ पचास से दो सौ रुपए में है। गेंदे की भी आवक शुरू हो गई है। शेवंती और रजनीगंधा के फूलों की अधिक डिमांड की जा रही है। यूं तो अब चार महीने तक धार्मिक आयोजनों और पूजा पाठ के आयोजन लगातार चलने वाले हैं। ऐसे में फूलों की मांग कम नहीं होने वाली है, लेकिन श्रावण के महीने में शिव अभिषेक के लिए इनकी मांग सबसे ज्यादा है। बाजार में इस महीने सबसे ज्यादा मांग बेलपत्र और अकोना के फूल की है। महादेव की अभिषेक के लिए बेलपत्र बेहद खास है। कुछ लोगों ने तो महीने भर के बेलपत्र की चंदी लगा दी है। धतूरे के फल और अकोना के फूलों को भी इस मौसम में ढूंढना मुश्किल हो रहा है। शिव पूजा के समय उन्हें अर्पित करने का खास महत्व है। रजनीगंधा और शेवंती भी सौ रुपए प्रति किलो के ऊपर पहुंच गई है। Bureau report, BCN news. देश के सबसे बड़े बैंक एसबीआई ने बुधवार को चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही के नतीजे घोषित कर दिए। जून तिमाही में बैंक का स्टैंड अलोन नेट प्रॉफिट पचपन प्रतिशत की वृद्धि के साथ छह हजार पाँच सौ चार करोड़ रुपए रहा। यह बैंक को किसी एक तिमाही में हुआ अब तक का सबसे बड़ा प्रॉफिट है। एसबीआई ने बताया है कि इस दौरान खराब ऋणों में गिरावट से उसे मदद मिली है। बैंक ने 2020 और 21 की अप्रैल जून तिमाही में चार हजार एक सौ उनब्बे दशमलव चौंतीस करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ दर्ज किया था। शेयर बाजार को दी जानकारी के मुताबिक बैंक की कुल एकल आय 2021 से 22 की पहली तिमाही में बढ़कर सतहत्तर हजार तीन सौ सैतालीस दशमलव सत्रह करोड़ रुपए हो गई, जो एक साल पहले इसी अवधि में चौरात्तर हजार चार सौ सत्तावन दशमलव छियासी करोड़ रुपए थी। Bureau report, BCN news. भारतीय रिजर्व बैंक ने पुराने सिक्कों और करेंसी नोटों की खरीद फरोख्त के बारे में एक चेतावनी जारी की है।
आरबीआई ने कहा है कि कुछ लोग विभिन्न ऑनलाइन और ऑफलाइन प्लेटफॉर्म पर आरबीआई के नाम और लोगों का इस्तेमाल करके पुराने सिक्के और करेंसी नोटों खरीदने बेचने पर जनता से टैक्स, कमीशन या शुल्क की मांग कर रहे हैं। आरबीआई ने स्पष्ट किया है कि वह इस तरह के किसी भी लेन देन में शामिल नहीं होता है और न ही किसी तरह का कमीशन या शुल्क लेता है। आरबीआई ने इस तरह के लेन देन पर कमीशन, शुल्क या टैक्स लेने के लिए किसी व्यक्ति या संस्थान को अधिकृत भी नहीं किया है। Bureau report, BCN news. जुलाई में घरेलू सेवा क्षेत्र में आर्थिक गतिविधियां लगातार तीसरे महीने कम हो रही है। आईएचएस मार्केट का सर्विसेज परचेसिंग मैनेजर्स के इंडेक्स जून के इकतालीस दशमलव दो के मुकाबले जुलाई में बढ़कर पैंतालीस दशमलव चार पर आ गया है। लेकिन यह लगातार तीसरे महीने 50 से नीचे बना हुआ, यानी इसमें लगातार डीग्रोथ हो रहा है। इन बातों का पता आईएचएस मार्केट की तरफ से कराए गए सर्विसेज सेक्टर के सर्वे से चला है। सर्विसेज सेक्टर के पीएमआई में बढ़ोतरी से कंपोजिट इंडेक्स जुलाई में बढ़कर उनपचास दशमलव दो हो गया, जो जून में तिरालीस दशमलव एक था। लेकिन इसमें निराश करने वाली बड़ी बात यह है कि विदेशी बाजारों में सर्विसेज की डिमांड लगातार सत्रहवें महीने घटी है। सर्विसेज सेक्टर की एक्टिविटी लगातार तीसरे महीने कमजोर रहने से मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की एक्टिविटी में बढ़ोतरी का असर कम हुआ। Bureau report, BCN news. खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर। सर्विस सेक्टर की हलचल कमजोर, विदेशी बाजारों में मांग घटी। सावन में बढ़ी फूलों की डिमांड, सौ रुपए से ऊपर पहुंची कीमतें। बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN NEWS. नमस्कार।